Hello students, welcome to physics classes. आज फिजिक्स के चैप्टर बल तथा गति के नियम में हम लोग कुछ टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो आप ये जानें बल क्या होता है। तो बल यह वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन करता है या परिवर्तन करने का प्रयास करता है, उसे बल कहते हैं। तो आप कह सकते हैं कि बल वह धक्का या खिंचाव है। बल वह धक्का या खिंचाव है, पुश आर पुल, जो कि वस्तु के स्थिति में परिवर्तन करता है। जैसे अगर आप ये देखें, एक ये स्प्रिंग है, तो ये स्प्रिंग है, अगर हम इस स्प्रिंग पर बल लगाते हैं तो ये देखिए ये स्प्रिंग खिंच जाती है और फिर जो है इसे आप छोड़ देते हैं तो ये अपनी इनिशियल स्टेट में आ जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब हमने इस पर बल लगाया तो इसकी स्थिति में परिवर्तन हुआ। तो इसकी स्थिति में परिवर्तन हुआ तो यह क्या दर्शाता है? यह दर्शाता है कि बल लग रहा है। तो बल को F से निरूपित करते हैं, F फोर्स होता है से निरूपित करते हैं। यह एक सदिश राशि है। सदिश राशि से तात्पर्य है कि इसकी एक निश्चित दिशा होती है, इसकी एक निश्चित दिशा होती है। इसका मात्रक न्यूटन या किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड होता है। तो किलोग्राम प्रति मीटर प्रति सेकंड को ही न्यूटन कहा जाता है। अब आप ये देखेंगे कि बल के क्या-क्या प्रभाव हैं। तो पहला है, बल लगाने पर किसी वस्तु के वेग का परिमाण बदला जा सकता है। परिमाण मतलब उसका मैग्नीट्यूड। जैसे अगर आप ये देखें कि ये एक ग्लोब है और यह ग्लोब ऐसे आप घुमा रहे हैं, आप इस पर हाथ ऐसे रख देते हैं तो ये रुक जाता है। तो इसका मतलब है कि ये रुका कैसे? जब आपने इस पर कोई बाह्य बल लगाया। ये देखिए ये मूव कर रहा है, लेकिन हमने हाथ ये रखा तो ये रुक गया। तो यह दर्शाता है कि बल लगाने पर किसी वस्तु के वेग का परिमाण बदला जा सकता है। दूसरा, बल द्वारा किसी गतिमान वस्तु की गति की दिशा परिवर्तित की जा सकती है। गति की दिशा, जैसे कोई बॉल आ रही है और उसको अगर आपने पकड़ लिया या किक कर दिया तो वह दूसरे दिशा में चली जाती है। तो इस तरह से बल लगा करके किसी गतिमान वस्तु की गति की दिशा को परिवर्तित किया जा सकता है। बल द्वारा किसी वस्तु की आकृति या आकार में परिवर्तन किया जा सकता है। जैसे अगर देखें ये आपका पता ही है क्या है, बैलून है। अब ये देखें कि इसका आकार कुछ ऐसा है, लेकिन जब इस पर हम ये बल लगाते हैं तो इसकी आकृति जो है बदल जाती है। और आपको पता है कि इसको फोड़ने में बड़ा मज़ा आता है कब? बर्थडे में। तो जैसे आपने क्या किया, आप ये फोर्स लगाए और ये बैलून टूट गया, मतलब इसका शेप और साइज दोनों परिवर्तित हो गया। तो ये हैं बल के प्रभाव। अब आप ये जानें कि बल कितने प्रकार के होते हैं। तो बल मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, संतुलित बल और असंतुलित बल। संतुलित बल, बैलेंस्ड फोर्स किसे कहेंगे? जब किसी वस्तु पर एक साथ कई बल कार्य कर रहे हों तथा उनका परिणामी बल शून्य हो तो उन बलों को संतुलित बल कहते हैं। जैसे ये देखिए, एक बॉक्स रखा हुआ है, इस बॉक्स पर 10 न्यूटन का फोर्स इधर लग रहा है और 10 न्यूटन का फोर्स इधर लग रहा है। तो क्या आप बता सकते हैं किधर जाएगा? किसी तरफ नहीं जाएगा, इसलिए कि दोनों बलों की दिशाएँ एक दूसरे के विपरीत है, तो दोनों का प्रभाव एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, निष्फल कर देंगे। अर्थात इस पर जो नेट परिणामी बल है वह शून्य है। तब हम ये कहेंगे कि यह दोनों बल संतुलित बल हैं। इसके एग्जाम्पल आप और भी देख सकते हैं कि जैसे सपोज कर लीजिए कि एक ये क्यूब है और यह क्यूब को आप पकड़े हुए हैं, इसका मतलब हो गया कि यह क्यूब नीचे की ओर बल लगा रहा है और आप जो है ऊपर की तरफ इसको खींचे हुए हैं, तो आपके द्वारा लगाया गया बल ऊपर की तरफ और इसके क्यूब के द्वारा लगाया गया बल नीचे की तरफ है, तो ये दोनों बल एक दूसरे को निरस्त कर देते हैं, अर्थात बैलेंस कर देते हैं। तो जब बैलेंस कर दिए, इसका मतलब कि दोनों बराबर और विपरीत हैं, इसलिए ये हाथ में रुका हुआ है। अगर आपके द्वारा लगाया गया बल इसके भार से अगर कम हुआ तो फिर यह नीचे की ओर गिर जाएगा, और जब नीचे की ओर गिर जाएगा तब आप ये कहेंगे कि यह संतुलित बल नहीं होगा। तो इसका और एक उदाहरण देखें, ये रस्साकसी का खेल है, इसमें यह इसकी जो है लाइन है और इसमें दोनों तरफ दो टीमें ये देख रहे होंगे कि रस्सी को पकड़ के खींच रहे हैं और दोनों के द्वारा लगाया गया बल एक दूसरे के बराबर है, तो कौन सी टीम जीतेगी? को दोनों टीम बराबरी पर होंगी, इसलिए कि यहाँ पर दोनों के द्वारा लगाया गया बल संतुलित बल है और इसका परिणामी शून्य है, अर्थात यह रस्सी की जो इसमें नाट गांठ बंधी हुई है यह बीच में ही रुकी रहेगी, अर्थात इसमें से कोई भी टीम विनर नहीं है, बल्कि दोनों ही जो है एक दूसरे के बराबर हैं।
असंतुलित बल। जब किसी वस्तु पर एक साथ कई बल कार्य कर रहे हों तथा उनका परिणामी बल शून्य न हो, शून्य न हो तो उन बलों को असंतुलित बल कहते हैं। असंतुलित बल में बल का जो प्रभाव होता है, उस बल का प्रभाव वस्तु की स्थिति, वस्तु की स्थिति में परिवर्तन लाता है। जैसे यहाँ पर देखें, एक बॉक्स रखा गया है, इस पर 10 न्यूटन बाएँ तरफ़ बल लग रहा है और 15 न्यूटन दाएँ तरफ़ लग रहा है। तो इसमें से 10 न्यूटन अगर आप दोनों का प्रभावी देखें तो दोनों की दिशाएँ अलग अलग हैं। तो 15 न्यूटन में से 10 न्यूटन निकल गया तो बचा 5 न्यूटन, वह 5 न्यूटन 15 न्यूटन की ओर अधिक है। इसका मतलब हो गया कि उस 5 न्यूटन बल से यह दाहिनी तरफ़ गति की अवस्था में आ सकता है। तो यह बल असंतुलित बल कहा जाएगा। जड़त्व जड़त्व क्या होता है? प्रत्येक वस्तु अपनी अवस्था में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है। वस्तु की यह प्रवृत्ति जड़त्व कहलाती है। इसलिए हम प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं। ये नियम को हम अभी आ, अगले टॉपिक में देखेंगे। तो जड़त्व है क्या? जड़त्व मतलब हो गया कि वस्तु का वह गुण जो अपने स्थिति परिवर्तन का विरोध करती है। अर्थात अगर वस्तु रुकी हुई है तो उसे अगर हम उस पर बल लगाते हैं तो वह उस स्थिति का विरोध करता है, मतलब उसी स्थिति में बना रहना चाहता है। इसी प्रकार अगर कोई वस्तु गति की अवस्था में है और अगर हम उसे रोकना चाहते हैं तो वह उस परिवर्तन का विरोध करती है। तो यह गुण, पदार्थ का यह गुण जड़त्व कहलाता है। जड़त्व के प्रकार, जड़त्व कितने प्रकार के होते हैं? तो ये देखें, विराम का जड़त्व, गति का जड़त्व, दिशा का जड़त्व। तो सबसे पहला आप देखें विराम का जड़त्व क्या है? किसी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वह अपनी अवस्था परिवर्तन का विरोध करती है, विराम का जड़त्व कहलाता है। विराम के जड़त्व की माप जो है उस वस्तु का द्रव्यमान होता है। जैसे मेज पर रखी हुई किताब है, जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए तब तक वह वहीं पर मेज पर पड़ी रहेगी। तो अगर मेज पर रखी किताब को उठाना हो और मेज को उठाना हो तो आपको किसमें अधिक बल लगाना पड़ेगा? आपको मेज को उठाने में अधिक बल लगाना पड़ेगा, किताब को उठाने में कम बल लगाना पड़ेगा। इसका मतलब हो गया कि मेज का जो विराम का जड़त्व है वह अधिक है और किताब का जो विराम का जड़त्व है वह कम है।
गति का जड़त्व। किसी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वह अपने एक समान गति की अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है, गति का जड़त्व कहलाता है। यानी वस्तु एक समान गति से गतिमान है तो जब उसकी अवस्था में, मतलब एक समान गति की अवस्था में है वह, और जब हम उसकी गति को कम करना चाहते हैं या उसे रोकना चाहते हैं तो वह वस्तु का गुण जो उसका विरोध करता है, मतलब रुकना नहीं, रुकने नहीं देना चाहता है, उसे हम गति का जड़त्व कहते हैं। इसी प्रकार दिशा का जड़त्व, किसी वस्तु का वह गुण जिसके कारण वह अपने गति की दिशा में हुए परिवर्तन का विरोध करती, गति में हुए परिवर्तन का विरोध करती है, दिशा का जड़त्व कहलाता है। जैसे अगर हम अभी आप उदाहरण सभी देखेंगे तो ये जड़त्व के कुछ उदाहरण हैं। जब बस या ट्रेन अचानक चलना प्रारंभ होती है तो यात्रियों को पीछे की ओर झटका लगता है। आपने भी महसूस किया होगा कि जब बस या ट्रेन अचानक चलती है तो पीछे की तरफ झटका लगता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि जब ट्रेन रुकी हुई है या बस रुकी हुई है तो उसी के साथ हम भी रुके हुए हैं, लेकिन जब वह चलना प्रारंभ करती है तो हम जो सीट पर बैठे हैं तो हमारे शरीर का कुछ हिस्सा सीट के संपर्क में है, गाड़ी के संपर्क में है, वह गति की अवस्था में आ जाता है, वह गति की अवस्था में आ जाता है, लेकिन ऊपर का जो हिस्सा है वह अभी विराम में ही रहना चाहता है, इसलिए निचला हिस्सा आगे की तरफ गति कर जाता है और ऊपर का हिस्सा वहीं रह जाता है, अर्थात वह पीछे की तरफ झटका लगता है। कारपेट को पीटने पर उसमें से धूल बाहर निकल जाती है। तो कारपेट को जब आप पीटते हैं तो उस पर बल लगाते हैं, जब बल लगाते हैं तो कारपेट गति की अवस्था में आ जाती है, लेकिन धूल के कण, धूल के कण विराम अवस्था में ही रहते हैं, रहना चाहते हैं, इस वजह से वह उससे डिटैच हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। किसी पेड़ को तेजी से हिलाने से उसके कुछ फल और पत्ते नीचे गिर जाते हैं। जैसे आप देखें, अमरूद का पेड़ है या आम की डाली है, अगर उसको तेजी से हिलाते हैं तो उससे कुछ पत्ते, कुछ फल नीचे गिर जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? जब उसको तेजी से आप हिलाते हैं तो शाखा उसकी जो है वह गति की अवस्था में आ जाती है, लेकिन विराम के जड़त्व के कारण पत्ते और फल, पत्ते और फल वह उसी स्थिति में रहना चाहते हैं, इस वजह से उससे अलग हो जाते हैं और टूट जाते हैं। चलती हुई बस जब अचानक रुकती है तो उसमें बैठे यात्री आगे की ओर गिरते हैं।
जब अचानक रुकती है तो होता क्या है? शरीर का हमारे वह हिस्सा जो गाड़ी के संपर्क में है वह तो रुक जाता है, लेकिन ऊपर का हिस्सा अभी भी गति की अवस्था में होता है। ये गति के जड़त्व के कारण, जिसकी वजह से वह आगे की तरफ़ झुक जाते हैं या गिरते हैं। खिड़की के शीशे में बंदूक की गोली मारने पर शीशे में एक गोल छेद हो जाता है, जबकि पत्थर मारने से शीशा चटक जाता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि गोली का वेग अधिक होता है, जिससे उसका जो संवेग होता है वह अधिक होता है। लेकिन जब पत्थर को पत्थर से मारते हैं तो पत्थर का वेग उसकी तुलना में कम होता है, इसलिए इसका संवेग कम होता है और समय अधिक लगता है। इसकी वजह से बंदूक की गोली मारने पर शीशा में गोल छेद हो जाता है, लेकिन पत्थर मारने से शीशा चटक जाता है। जब हम किसी गाड़ी से यात्रा कर रहे होते हैं तो यदि गाड़ी बाएँ ओर मुड़ती है तो हम दाएँ ओर गिरते हैं। जैसे आपने देखा होगा, सपोज़ कर लीजिए कि आप कहीं पिकनिक पे गए और बस जो है बाएँ तरफ़ मुड़ रही है तो आप किधर गिरते हैं? दाईं ओर। और फिर अगले पर दाहिनी ओर जब वो मुड़ती है तो आप किधर गिरते हैं? बाईं ओर। तो यह दिशा का जड़त्व है, उसका एक एग्जाम्पल है। जब एक पत्थर के टुकड़े को रस्सी से बांधकर वृत्ताकार घुमाया जाता है तो रस्सी टूटने या छूटने पर स्पर्श रेखीय दिशा में जाती है। आप एक छोटे से पत्थर को एक रस्सी में बाँध करके और जब ऊपर उसको तेज़ी से वृत्ताकार पथ में घुमाते हैं और अचानक वह हाथ से छूट जाता है या रस्सी टूट जाती है, तो ये देखें कि जिस स्थान पर वह पत्थर छूटा था वहाँ से वह सीधी रेखा में गति करता है। तो जब हम घुमा रहे होते हैं तो उसका पथ वृत्ताकार हो जाता है, पत्थर का जो पथ पथ होगा वो वृत्ताकार हो जाता है और वृत्त के किसी बिंदु पर जब वह छूटता है तो स्पर्श रेखीय दिशा में वह आगे की ओर बढ़ जाता है। तो ये हैं आपके जड़त्व के उदाहरण। संवेग, संवेग क्या होता है? किसी वस्तु के द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहते हैं। तो संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग। संवेग को P से प्रदर्शित करते हैं, द्रव्यमान m और वेग v, तो P बराबर m इंटू we. संवेग एक सदिश राशि है और इसका मात्रक m का मात्रक है किलोग्राम और v का मीटर प्रति सेकंड, तो इसका मात्रक हो जाता है किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। यह सदिश राशि है, तो जब सदिश राशि है तो किस दिशा में होगा? तो इसकी दिशा वही होती है जो वेग की दिशा होती है, अर्थात वस्तु या पदार्थ कण जो भी है वह जिस दिशा में गति कर रहा है उसी दिशा में संवेग की दिशा होती है। जैसे एक एग्जांपल ले लीजिए। मान लिया दो वस्तुएँ हैं जिनके द्रव्यमान क्रमशः m1 और m2 हैं। दोनों समान वेग v से गतिमान हैं। यदि उनके संवेग क्रमशः p1 और p2 हो तो क्या होगा? देखिए, एक ये ट्रक है, भरा हुआ है, और एक ये कार है तो दोनों में से किसका द्रव्यमान अधिक होगा, किसका कम? आप देख रहे होंगे कि इसका द्रव्यमान अधिक होगा और इसका द्रव्यमान कम होगा। अब ये कहा गया कि दोनों समान वेग से चल रहे हैं तो इसका संवेग क्या होगा? इसका संवेग द्रव्यमान गुणे वेग, इसका संवेग द्रव्यमान गुणे वेग। तो अगर हम पहले का P1 ले लें तो P1 बराबर M1 भी, P2 बराबर M2 भी, तो P1 अपान P2, M1 भी अपान M2 भी, भी कट जाएगा तो M1 अपान M2। यदि M1 is greater than M2, M1 का मान अगर बड़ा है तो M1 हम ट्रक वाले को मानते हैं, तो M1 की वैल्यू जो है M2 से बड़ी है, तो P1 is greater than P2, अर्थात इसका जो मोमेंटम है, ट्रक का जो मोमेंटम है, वह कार के मोमेंटम से अधिक होगा। अतः आप कह सकते हैं कि अधिक द्रव्यमान वाली वस्तु का संवेग अधिक होगा।